Hi guys, welcome back to my channel and आज हम मेगस्थनीज एंड आपका अर्थशास्त्र जो कौटिल्य ने लिखा था प्लस कुछ पोस्ट मॉडर्न डायनेस्टीज़ को जानेंगे, समझेंगे, कुछ फैक्ट्स पढ़ेंगे जो कि बहुत ज़्यादा रेलेवेंट हो जाते हैं by the perspective of the examinations. ठीक है, तो बात करते हैं मेगस्थनीज की, जिन्होंने बुक लिखी थी इंडिका। जब उन्होंने विज़िट किया इंडिका, सॉरी इंडिया में विज़िट किया, तब उन्होंने बताया कि उस टाइम पर स्लेवरी सिस्टम नहीं था एंड हर कोई भी पर्सन जो था वो अपनी दूसरी कास्ट में शादी नहीं कर सकता था। अगर कोई पर्सन टैक्स इवेजन करता था तो उसको कैपिटल पनिशमेंट दी जाती थी, ऐसे उन्होंने अपनी बुक में लिखा हुआ था। अब मैं आपको बात बताना चाहती हूँ, एक चाणक्य जो थे ना, इनका पुराणस में नाम लिखा हुआ है द्वजारा शाभा, ये नाम इनका लिखा हुआ है पुराणस में, तो आप कंफ्यूज मत होना, ये चाणक्य ही हैं हमारे, कौटिल्य ही हैं। ठीक है, फिर बात करते हैं कौटिल्य की, तो उनकी बुक की याद आ गई हमें अर्थशास्त्र, जिसको, जिसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लिखे हुए हैं और बोला गया था कि कोई भी वाइफ अपने हस्बैंड को छोड़ सकती है अगर उसका हस्बैंड उसको अबेंडन करता है, अलग रखता है, या फिर वो मेंटली और फिजिकली इनकैपेबल हो जाता है, तो वाइफ के पास ये राइट है टू अबेंडन हर हस्बैंड। ठीक है, अगर मैं आपको POST MAURYA में लेके चलूँ तो यहाँ पे कुछ फैक्ट्स हैं। देखो हम लोग कवर करेंगे थ्योरी भी, बट फैक्ट्स भी इंपॉर्टेंट हैं एंड ये मैंने पढ़ के लिए हैं, लिखे हैं बिल्कुल ध्यान से, तो आप लोगों को रेलेवेंट लगेगा, ये इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम्स के लिए। तो there is a marking on the coins of Yaduhas. अब ये यादुहास कौन है? ये बेसिकली एक लोग थे जो आपको राजस्थान एंड यूपी में इनका आपको एम्पायर देखने को मिलता है एंड इनके कॉइन्स पे कार्तिकेय की फ़ोटो होती थी, मतलब ये कार्तिकेय भगवान को बहुत मानते थे। दूसरा है गोल्ड कॉइन्स। गोल्ड कॉइन्स को बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल में स्टार्ट किया था आपके इंडो ग्रीक्स ने। फिर आता है practice of child marriage. Child marriage की प्रैक्टिस जो थी वो आपके कुषाण पीरियड में स्टार्ट हुई थी। फिर आपका ग्लास कॉइन्स आते हैं। ग्लास कॉइन्स को स्ट्राटो सेकंड, जो कि एक इंडो ग्रीक रूलर थे, इन्होंने स्टार्ट किया था। फिर आपका संरक्षण और वासुदेवा, जो आपके एगोथॉट्स, एगोथॉट्स भी इंडो ग्रीक रूलर थे, इनके टाइम पर आपको इनके कॉइन्स आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, अगर मैं आपको बात करूं रुद्रादमन जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन के बारे में, तो ये बहुत ज़्यादा पुराना है, जो कि गुजरात में है एंड ये संस्कृत लैंग्वेज में लिखा, लिखा गया है इन दी ब्राह्मणी स्क्रिप्ट। इसमें मेंशन किया गया है रुदर्शन, सुदर्शन लेक के रिपेयर के बारे में कि रुद्रादमन ने इसका रिपेयर कराया था, कंस्ट्रक्शन किसने की, रिपेयर किसने कराया, ये सब कुछ इसमें लिखा हुआ है। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य ने रिपेयर कराया, रुद्रादमन ने बनवाया था, ये सब कुछ चीज़ें मेंशन की गई हैं रुद्रदमन जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन में।
अगर हम बात करें कलिंगा के रूलर्स के बारे में तो उनके फाउंडर थे महिग मेघा वामन, बट इनके मेन रूलर थे खारवेला, और ये जैन्स को मानते थे, जैनिज़्म को प्रमोट करते थे। फिर गांधारा स्टाइल जो था वो इंडो और ग्रीक दोनों का मिक्सचर था। कनिष्का जो थे वो गांधारा स्टाइल को प्रमोट कर रहे थे और शाकास और कुषान्स भी प्रमोट कर रहे थे। यहाँ पे आपको ब्लूइश ग्रे सैंडस्टोन्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब पीछे वाली स्लाइड में दो फैक्ट आपके मिस हो गए थे, आप प्लीज़ स्टॉप करके देख लेना, मैं आपको समझा देती हूँ कि बामिया जगह है अफ़गानिस्तान में, एक किंगडम था जहाँ पर बुद्धा की स्टैचू रखी गई है। एंड जो पहले ईरान के रूलर थे वो आपके डैरियस फर्स्ट थे, ये दो छूट गए थे, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं, सतवाहन डायनेस्टीज़ के बारे में देखेंगे, और भी डायनेस्टीज़ हैं उनको देखेंगे। तो आपके दो रूलर्स के बारे में मेंशन किया गया है यहाँ पे, एंड ये दोनों गांधारा रूलर्स हैं, खजूला खडफासिस एंड वीमा। इनका डिफरेंस बताया गया है, इन दोनों में क्या डिफरेंस था। तो खजूला खडाफिसिस जो थे इन्होंने कॉपर को प्रमोट किया, कॉपर कॉइन्स बनाए थे, जबकि वीमा ने गोल्ड और कॉपर दोनों टाइप के कॉइन्स बनाए थे। खुजूला खडफासिस धर्माथिडास और धर्माथीट, मतलब ये सिविल और क्रिमिनल कोर्ट थे इनके टाइम पर, जबकि वीमा शिव, त्रिशूल और नंदी भगवान को बहुत ज़्यादा मानते थे, ठीक है। अगर हम सतवाहन्स की बात करें तो ये डेक्कन एरिया में थे एंड इनका एक्चुअल कैपिटल था प्रतिष्ठानपुरी, जबकि इनका इनिशियल कैपिटल था अमरावती। इनके मेन रूलर थे शतकर्णी फर्स्ट, जो इनके फाउंडर थे, बट जो बहुत फेमस रूलर इवॉल्व हुए थे वो गौतमी पुत्रा शतकर्णी थे, जो चतुर्वर्य सिस्टम को प्रमोट कर रहे थे। अद्वैता ब्राह्मण में मानते थे कि दो होते हैं, सोल अलग होती है, सॉरी सोल और भगवान एक ही होता है, अद्वैत, दो चीज़ें नहीं होती हैं, और ये वेदास के प्रोटेक्शन के लिए भी काम कर रहे थे। तो ये हमने देखा सतवाहन डायनेस्टी के बारे में। I hope आपको ये अच्छे लग रहे होंगे वीडियोस, एंड if improvement है, कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए, then do tell me in the comment section. Till then bye bye, take care.